तो साथ ओवर का मैच हो चुका है और साउथ एफरिका की टीम का स्कूर है 46 रन्स और 4 विकेट उन्होंने खो दिये हैं और अब यहां से मैच कैसा होने वाला है वों फिलाल देखना चाहेंगे हैपी आ रहा है अब इस ओवर को डालने के लिए और यहां पर इस पार्ट की शुरुआत करने के लिए और इस पार्ट जब हमने कहा तो हाँ यह तीसरा पार्ट है अगर इसके पहले के दोनों पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में playlist का link दिया हुआ है वहाँ पर आपको दोनों part मिल जाएंगे और पिछले वाले part का link भी दिया हुआ है तो पिछला वाला part अगर आपने चोड़ दिया है तो वह बिल्कुल देखना बनता है पर यहाँ पर पहली ही बॉल पर एक विकेट मिल चुका है और हैपी आये थे काफी अच्छी बोलिंग उन्होंने अभी तक के की है दो विकेट वो ले चुके थे पर यहाँ पर तीसरा विकेट उनको मिल चुका है और अब अब जो आ रहा है वो साउथ एफरिका की टीम के में वो लेकर क्या है है अपनी टीम को तो आज वो कैसा प्रदर्शन करने वाले हैं आज वो कैसा खेलने वाले हैं वो हम बिल्कुल देखना चाहेंगे पीछे की तरफ ये शौट खेला है फिल्डर वहां पर मौझूद है पर एक रंत वासामी के साथ मिलेगा और बिल्कुल य ये सारे अनिमेशन है जो इस गेम को और भी जादा मज़ेदार बनाते हैं फिलाल यहां पर फुल लेंद की ये बॉल है बार की तरह स्विंग करती हुई और कमाल का ये शौट खेला है पॉइंट के फील्डर के बगल से और इतना फाइन ये शौट था मतलब वो हमें लगा कि मतलब वैसा तो बिल्कुल था कि वो रुखने का चांस ही नहीं था पर अगर डाइव होती तो शायद रुख सकता था यहां पर बिल्कुल शौट टैंथ की ये बॉल है और कोई भी स्विंग यहां पर हमने नहीं कराई बिल्कुल सीधी और फीछे की तरफ ये शौट खे जो कि पहली ही बॉल पर आ गया था और काफी मज़ेदार वो विकेट था मतलब हमने बॉल कुछ वैसी ही डाली थी यहां पर शायद चौका मिलेगा और शायद नहीं बिल्कुल यहां पर चौका मिला है और दस रन का ये उवर हो चुक है और बिल्कुल इन ही की हमने बात की थी कि बहुत ही मज़ेदार ये बैट्समेन है बहुत ही खराब स्थिती से अच्छी स्थिती में ये ले आ सकते हैं काफी एक्सपीरियंस नहीं और ओके शॉट ये भी बहुत अच्छा था टाइमिंग काफी जादा अच्छी थी पर हाँ प्लेस्मेंट अगर थोड़ी सी और की तरफ रहती थोड़ी सी और पॉइंट के फीलडर के तरफ रहती तो बिलकुल इस बॉल पर तो चौका लिखा रहता पर ठीक है कोई बात नहीं अब हमारे लिए तो सारी चीजे मज़ेदार चल रही है पर हाँ ये तो हम भी चाहेंगे कि थोड़ा एक अच्छा और अफरिका की टीम को एक कम ओवर्स में ही तो मज़ा तो उसमें भी आएगा फिलाल यहां पर प्रिंस आए हैं और स्पल तो प्रिंस का भी काफी अच्छा गया है मतलब दो विकेट उन्होंने भी लिये है और चार ओवर अभी तक के डाले हैं उन्होंने थर्टी थ्री रंस ने चार ओवर में तो ये काफी खराब चीज है मतलब अगर आपने 24 और एक ये जो 25 बॉल इस ओवर में हो गई तो विकेट लिया ऑगर आपकमी उतनी जाधा अच्छी नहीं है आपने रंस बहुत बहुत जादा ही दे दिये हैं यहां पर फिलाल एक चॉगा मिलता हो और व बिल्कुल ये चौका है और वैसे ये बॉल कोई बहुत जादा अच्छी थी भी नहीं इस बॉल को अगर हम बात करें तो इस बॉल को थोड़ा सा आगे की तरफ और थोड़ा सा और बाहर की तरफ निकाला जा सकता था या तो बिल्कुल वो फुल टॉस या यॉरकर लेंथ की रहती पर ठीक है ये बिल्कुल वैसा ही रखने की कोशिश और फुल लेंथ की ये बॉल बाहर की तरफ स्विंग करती हुए और पीछे की तरफ खेला इसको और अगर शॉट अच्छे रहेंगे तो बॉलिंग चाहें जितनी आप अच्छी करें वो बिल्कुल वहाँ पर रन का प्लेस्मेंट और अगर प्लेस्मेंट इतना जादा अच्छा रहेगा तो फिर तो चौका मिलना ही है और वो ही हुआ यहाँ पर एक चौका मिला और मज़ेदार ये चौका मिला और अब देखना ये होगा कि इनका विकेट इस पार्ट में जाता है या फिर यह ऐसे ही तोड़े रन्स कर सकते हैं और बिलकुल इन में वो शमता है अब यहां पर 9 ओवर का मैच हो चुका है 69 रन्स बना दी हैं साउथ एफरिका की टीम में विकेट सिर्फ पांच ही गए हैं और सिर्फ पांच ही हम इस वज़े से कह रहे हैं कि अभी तक के काफी एक विकेट जा इस पार्ट की हमने शुबात की थी पर इस पार्ट में रन्स थोड़े बहुत बने पार्टनर्शिप थोड़ी बहुत हुई है इन दोनों बैट्समेन के बीच में यह जो दोनों बैट्समेन अभी मौझूद है इन दोनों के बीच में जो थोड़ी बहुत अब यहाँ पर हैपी फिर से आए हैं और तीन विकेट ये ले चुके हैं क्या इस ओवर में इनको अपना चौथा विकेट मिलेगा क्योंकि अगर हम इनके स्पेल की बात करें तो इन्होंने विकेट लिये हैं विकेट तो खेर प्रिंस ने भी लिये थे पर उनकी इकॉनमी उतनी अच्छी नहीं थी यहाँ पर फिलाल इनकी इकॉनमी अच्छी है पर एक चौका तो एक इन्होंने भी दे दिया है इस ओवर में और अब हम क्या बात करें इस चीज के बारे में क्योंकि अभी हम बोलने वाले थे कि इनकी कॉनमी अच्छी और बिलको लुसी बॉल पर एक चौका लगा दिया बैट्समेन ने 11 बॉल पर 14 रन पर ये खेल रहे हैं या पर फिलाल पीछे की तरफ शौट खेला है और थ्रो काफी ज़ादा अच्छा है वैसे यहाँ पर एक सिंगल लिया जा सकता था पर एक भी सिंगल लेने में उन्होंने मतलब वो फैसला लेने का उन्होंने सोचा भी नहीं कि एक सिंगल लिया जाए या रंस लेने की कोशिश की जाए वो शायद इस चीज़ को देख रहे हैं कि अगर लगाएंगे तो चौका ही लगाएंगे वरना तो फिर कुछ नहीं सिंगल डबल नहीं तो वो समय अभी नहीं है वो कोई T20 मैच का लास्ट ओवर नहीं चल रहा है कि आप सिंगल डबल ना ले और हाँ वैसे हमारा खिलने का तरीका जादा तर जो रहता है गेम में वो तो यही रहता है कि हर बॉल पर हम रन लेने की कोशिश करते हैं हर बॉल पर अगर सिंगल मिल जाए तो सिंगल और अगर डबल मिल जाए तो बिलकुल हम डबल लेने की कोशिश करते हैं और अगर last के over की बात रहे तो फिर हम देखते हैं कि अगर field वैसी है कि चौका ये छक्का लगाया सकते हैं, हम लगाया जा सकता है, तो बिल्कुल हम लगाते हैं, पर अगर हमें वैसे लगता है कि हाँ यहाँ पर हम lofted shot नहीं खेल सकते, पर grounded shot खेल करते, एक double मिल सकता है, तो ह हम वही करने की कोशिश करते हैं, यहाँ पर फिलाल अब प्रसन्ना आये हैं और प्रसन्ना का जो एक strike rate, strike rate नहीं, जो एक economy है और जो उनके stats है, मतलब उन्होंने जितने wickets लिये हैं, वो काफी ज़्यादा अच्छा है, और यह अपना पहला ही over डालने आये हैं, अगर इस match क हम बात करें, तो हो हो, यह wide ball है, और हमने कोशिश यह की कि इस ball को मतलब बहुत ज़्यादा बाहा की तरफ से अंदर लिया जाए, और वो भी थोड़ा सा दूर रखने की कोशिश किया जाए, ताकि batsman जो है, वो थोड़ा सा pass आने की कोशिश करे, थोड़ा सा lofted खेलने की को कोशिश में तो दो ball लगातार wide हो चुकी है, यहाँ पर फिलाल full toss यह length रखी हमने और बिल्कुल अच्छा यह middle किया, अब यह fielder तो यही सोच रहे होंगे कि हम करने की क्या कोशिश करने है, पर इस ball पर हम दिखाते हैं कि हम करने की क्या कोशिश कर रहे थे, हम थोड़ा सा सेट कर रहे थे और बिल्कुल यहाँ पर एक wicket लिया है हमने और इस एक wicket के साथ मतलब वो तीन ball जो की बाहर से अंदर की तरफ आई, दो ball बिल्कुल बाहर-बाहर, तीसरी ball जो थी, वो full toss length की थी पर यह वाली ball, इस ball को हमने full length कर रखा और वही से बाहर की तरफ निकाला, और बिल्कुल इस ball को पढ़ने में मतलब समर्थ रहे नहीं वो batsman और वो batsman जिनके हम काफी जादा तारीफ कर रहे थे, उनका wicket हमने ले लिया है, और बिल्कुल वहाँ पर set करने की ही जरूरत थी, और set करके हमने wicket लिया, उनका अब आने वाले जो तीन batsman है, वो actually batsman नही वो bowler है, और फिलाल जो striker end पर मौझूद है, वो भी एक bowler ही है, तो अब जादा देर की batting बची नहीं है, South Africa की team में ऐसा हमें लगता है, पर हम बिल्कुल देखना चाहेंगे की क्या ये जो चौका लगा है, इस चौके के जैसे कुछ और भी shots लगते हैं, या फिर एक और w विकेट जाता है, बिल्कुल यहाँ पर एक विकेट ले लिया है हमने और अब इससे जदा मज़िदार scene क्या हो सकता है, कि इस पार्ट की शुरुवात हमने पहली ball पर एक विकेट के साथ की थी, और अब जब ये आखरी over है इस पार्ट का, तो इस over में हमने दो विकेट ली और इस over की शुरुआत दो wide ball के साथ हुई थी, और इस over में दो विकेट ली है और प्रसना का ये पहला over है, इस match की अगर हम बात करें तो पहला over है, दो विकेट उनोंने ले ली ये, पहले ही इस over में, और सात रन मात्र दिये हैं, अभी भी एक ball बची हुई है इस over की और हम यह कोशिश करेंगे और प्रसन्ना भी ऐसा चाहेंगे कि वो एक विकेट और लें यहाँ पर यॉरकर लेंद की यह बॉल है और ओओ ओओ अच्छा डिफेंस किया यहाँ पर और इसी के साथ इस पार्ट की समापती हो चुकी है आगे आने वाले जो वर्स है वो हम अगले पार् अब देखना हम चाहेंगे कि अगले पार्ट में क्या कुछ सीन रहने वाला है पर ठीक है अभी यहाँ पर इस पार्ट की समापती करते हैं